Hello friends, welcome to my YouTube channel englishwithmaya. And कैसे हैं सभी? आई होप अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, हमारी सीरीज चल रही है one word substitution की, जिसमें हम पार्ट का वन कवर कर चुके हैं। आज हम लोग पार्ट टू को पढ़ेंगे, जिसमें से बहुत सारे सब्स्टिट्यूशन देखने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, जो हमारे एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग देखते हैं आज का सबसे पहला वन वर्ड क्या है। थर्टी वन देख लेते हैं, एपिक्योर। एपिक्योर मीन्स क्या होता है? One who is for pleasure of eating and drinking, मतलब एक ऐसा इंसान जो खाने और पीने का क्या हो, बहुत शौकीन हो। एपिक्योर मीन्स क्या हो गया? खाने पीने का शौकीन इंसान, वो क्या कहलाएगा? एपिक्योर। एपिक्योर मीन्स क्या होता है? शौकीन, मतलब एक ऐसा इंसान जो खाने पीने में क्या रखता हो, शौकीन हो, खाने पीने में इंटरेस्ट रखता हो, वो कहलाता है एपिक्योर। ओके फ्रेंड, क्या कहलाता है? वो इंसान कहलाएगा एपिक्योर। फास्टिडियस क्या होता है? One hard to please, very selective in his habits, मतलब एक ऐसा इंसान जो अपनी आदतों को कुछ अलग ढंग से क्या करे, प्लीज करे, सिलेक्ट करे, ठीक है, वो क्या कहलाता है? फास्टिडियस कहलाता है। अपनी अलग ही कुछ ढंग से अपनी आदतों को दिखाए, ठीक है फ्रेंड, तो वो कहलाता है फास्टिडियस। फैटलिस्ट क्या होता है देख लीजिए। फैटलिस्ट क्या होता है? One who believes in fate. Fatalist होता है, फेट मीन्स होता है भाग्य। क्या होता है फ्रेंड? फेक फेट मीन्स होता है भाग्य, मतलब एक ऐसा इंसान जो सिर्फ भाग्य पे भरोसा रखता हो, एक ऐसा इंसान जो सिर्फ भाग्य पे भरोसा रखता हो, वो कहलाता है फैटलिस्ट। क्या कहलाता है फ्रेंड? वो कहलाता है fatalist. One who believes in fate, जो इंसान भाग्य पर भरोसा रखता हो वो फैटलिस्ट कहलाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं फेमिनिस्ट। क्या है फ्रेंड? फेमिनिस्ट। अब फेमिनिस्ट मीन्स क्या होता है? One who works for the welfare of women, एक ऐसा इंसान जो बिल्कुल औरतों के जैसे क्या करता हो, बिल्कुल औरतों के जैसे बिहेव करता हो। एक ऐसा इंसान जो औरतों के जैसे बिहेव करता हो उसे हम कह, क्या कहेंगे? फेमिनिस्ट कहेंगे, ठीक है। एक ऐसा इंसान जो बिल्कुल औरतों के जैसे कार्य करता हो उसे हम कहेंगे फेमिनिस्ट। ओके फ्रेंड, नेक्स्ट देख लेते हैं फगीटिव। फगीटिव क्या होता है?
देख लीजिए, one who runs away from justice. Fugitive means होता है फ्रेंड भगोड़ा। क्या होता है? भगोड़ा। One who runs away from justice मतलब एक ऐसा इंसान जो न्याय से हमेशा क्या करता रहता है, भागता रहता है, वो कहलाएगा फगिटिव। क्या कहलाएगा फ्रेंड? फगिटिव। उसे हम क्या बोल सकते हैं? अब्सकॉन्डिंग पर्सन भी बोल सकते हैं। ओके फ्रेंड, नेक्स्ट देख लेते हैं गवर्नमेंट। अब गवर्नमेंट क्या होता है? A lover of good food. एक ऐसा इंसान जो क्या हो, मतलब कि भो अच्छा अच्छा खाने का क्या हो, प्रेमी हो, वो कहलाता है गवर्नमेंट। क्या कहलाता है फ्रेंड? गवर्नमेंट। गवर्नमेंट मीन्स होता है a lover of good food. एक ऐसा इंसान जो क्या करता हो, वो मतलब कि खाने, अच्छे अच्छे खाने को प्रेम करता हो। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है गवर्नमेंट। ये दोनों बिल्कुल एक ही जैसे हैं। गवर्नमेंट मीन्स होता है एक कन्वाइजर ऑफ फूड, मतलब जो खाने का बहुत ज़्यादा क्या हो, शौकीन हो, बहुत ज़्यादा ही शौकीन है, जिसे गवर्नमेंट मीन्स क्या होता है पेटू इंसान, जिसे हम क्या बोल सकते हैं, पेटू इंसान मतलब बहुत ज़्यादा जो खाता हो। ओके फ्रेंड, बात क्लियर हो रही है ना? ये चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ रही होंगी फ्रेंड। नेक्स्ट देख लेते हैं हेनपेक्ड। हेनपेक्ड क्या होता है? A husband ruled by his wife. एक ऐसा पति जो किसके स-, अ, इस, मतलब कि शासन से चलता है, एक ऐसा पति जो अपनी वाइफ के रूल को क्या करता हो, फॉलो करता हो, मतलब वो हमेशा अपनी वाइफ की रूल पे ही चलता हो हमेशा, ठीक है, रूल को ही हमेशा क्या करता हो, फॉलो करता हो, वो क्या कहलाएगा? वो कहलाता है हेनपेक्ड। ओके फ्रेंड, वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है हेनपेक्ड। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं हेडोनिस्ट। हेडोनिस्ट क्या होता है? One who believes that sensual pleasure is the chief good. One who, one who believes that sensual pleasure and chief good, है ना, मतलब एक ऐसा इंसान जो विश्वास करता हो अपने अच्छाइयों पर, ठीक है। सेंसुअल प्लेजर हमेशा कैसा रहता हो, सुखवादी, मतलब हमेशा सुख चाहता है अपने लिए, ठीक है। हेडोनिस्ट मीन्स क्या होता है, सुखवादी, वो हमेशा हर चीज़ में क्या ढूंढता है, अच्छाइयाँ ढूंढता है, हमेशा खुश रहना चाहता है, उसे हम बोलते हैं सुखवादी। ओके फ्रेंड, नेक्स्ट देख लेते हैं हेरेटिक। अब हेरेटिक क्या होता है?
One who acts against religion, one who acts against religion मतलब एक ऐसा इंसान जो हमेशा धर्म के कैसा हो, विरुद्ध रहता हो, हमेशा धर्म के विरुद्ध ही कार्य करता है, उसे हम क्या बोलेंगे? हेरेटिक बोलेंगे। क्या बोलेंगे फ्रेंड? उसे हम लोग बोलते हैं हेरेटिक। मतलब एक ऐसा इंसान जो धर्म के हमेशा विरुद्ध खड़ा रहता हो, है ना, उसे हम बोलेंगे विधर्मी बोल सकते हैं हिंदी में उसे कह सकते हैं, ठीक है, हेरेटिक। नेक्स्ट देख लीजिए हर्बी वायरस। अब हर्बी वायरस क्या होता है देख लेते हैं। Herbivorous, one that lives on herb, one, one that lives on herb मतलब एक ऐसा इंसान जो कहाँ पे रहता हो, हर्ब पर रहता हो। मतलब एक मिनट, एक ऐसा इंसान जो क्या हो, शाकाहारी हो, मतलब कि हर्ब मीन्स क्या होता है, शाकाहारी, जो कैसा हो, हमेशा शाकाहारी रहता हो, कैसा हो, शाकाहारी रहता हो, उसे हम क्या बोलेंगे, हर्बीवोरस बोलेंगे। ऑनरी क्या बोलेंगे, ऑनरेरी क्या होता है, one who holds a post without any salary, one who holds a post without any salary. अब ये क्या होता है, एक ऐसा इंसान जो बिना सैलरी के क्या करता हो, उस पद पर काम कर रहा हो, ठीक है, उसे हम क्या बोलेंगे, ऑनरेरी। हाइब्रो क्या होता है, a person considering himself to be superior in culture intellect, है ना। हाइब्रो एक ऐसा इंसान जो अपने आप को कैसा दिखाए, सबसे ऊपर दिखाए, सबसे इंटेलिजेंट दिखाए, वो क्या कहलाता है, हाइब्रो कहलाता है। ओके फ्रेंड, नेक्स्ट देख लेते हैं हाई हाइपोकॉन्ड्रियाक। हाइपोकॉन्ड्रियाक मीन्स क्या होता है, who is over anxious about health, मतलब एक ऐसा इंसान जो हमेशा अपने हेल्थ के बारे में चिंतित रहता हो। एक ऐसा इंसान जो अपने हेल्थ के बारे में हमेशा कैसा रहता हो, चिंतित रहता हो, वो क्या कहलाता है, हाइपोकॉन्ड्रियाक कहलाता है। ओके फ्रेंड, हाइपोकॉन्ड्रियाक कहलाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं आइकोनोक्लास्ट। अब आइकोनोक्लास्ट क्या होता है ये भी देख लेते हैं।
One who is breaker of image and tradition. Iconoclast means होता है फ्रेंड मूर्ति भंजक। क्या होता है फ्रेंड? मूर्ति भंजक, मतलब जो मूर्तियों को तोड़ता हो, जो मूर्तियों के खिलाफ रहता हो, हमेशा मूर्ति मूर्तियों को क्या कर देता हो, जैसे ट्रेडिशनल मूर्ति है उनको क्या करता है, उनकी इमेज को क्या करता है, ब्रेकर कर देता है, मतलब तोड़ फोड़ कर देता है, उसे हम बोलते हैं आइकोनोक्लास्ट। ओके फ्रेंड, उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम लोग बोलते हैं आइकोनोक्लास्ट। ओके फ्रेंड, बात क्लियर हो रही है ना? बिल्कुल, आई होप ये जितने भी वर्ड हैं आपको अच्छे से क्लियर हो रहे होंगे और आप लोग इन सब जितने भी वर्ड हैं इनको आप ध्यान में रखेंगे। ये जितने भी वर्ड हैं आपको एग्जाम में ज़रूर देखने को यहीं से कहीं ना कहीं से ज़रूर मिल जाएंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं illiterate. One who does not know reading और राइटिंग, मतलब एक ऐसा इंसान जो पढ़ा लिखा ना हो, मतलब ना तो पढ़ पाता हो ना तो लिख पाता हो, तो उसे हम क्या बोलते हैं? इलिटरेट। इलिटरेट मीन्स होता है निरक्षर, जो पढ़ा लिखा ना हो। ओके फ्रेंड, नेक्स्ट देख लेते हैं इमिग्रेंट। देखिए कल वाली क्लास में ये वाला इमिग्रेंट आया था, आया था ना, जिसमें ऐसे था, ऐसे ऐसे वाला था, E M I G R A N T, immigrant, है ना, ये बताया था और इसके बारे में भी बताया था। A person who comes to from his own country settling, मतलब एक ऐसा इंसान जो अपने देश से, है ना, अपने देश आकर रहने लगा हो किसी दूसरे देश में, किसी दूसरे देश को छोड़ करके, ठीक है, किसी दूसरे देश का इंसान अपने देश में आकर रहने लगे तो वो क्या कहलाता है? इमिग्रेंट। यही बताया था ना, इस वो कहलाता है इमिग्रेंट। और ये वाला इमिग्रेंट क्या होता है? One who person who settled, है ना, अदर कंट्री, मतलब कि एक ऐसा इंसान जो हमें अदर कंट्री में क्या हो जाए, सेटल सेटल्ड हो जाए अपने देश को छोड़ करके, वो कहलाता है इमिग्रेंट। ओके फ्रेंड, वो क्या कहलाता है? इमिग्रेंट कहलाता है। ओके फ्रेंड, बात क्लियर हो गई ना? चलिए अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट। देखिए इम्पोस्टर। इम्पोस्टर क्या होता है? One who pretends to be somebody else. क्या होता है फ्रेंड? इम्पोस्टर।
To be somebody else, मतलब एक ऐसा इंसान जो सबको बेवकूफ़ बनाता हो, है ना, मतलब कि ढोंगी हो, मतलब ढोंग करता हो, सबको कैसा दिखाता है कि वो बहुत ज़्यादा क्या है, इम्पोस्टर है, मतलब कि ढोंगी है, ठीक है। समबडी एल्स, हर एक इंसान को प्रिटेंड करता हो। इनडिफेटिगेबल, ये क्या होता है? One who does not tire easily, मतलब जो जल्दी से क्या हो, डज नॉट टायर इजली, जो आसानी से बिल्कुल थकता नहीं है, जो आसानी से हार ना माने, ठीक है, उसे हम क्या बोलेंगे? इंडिफे हाँ, इंडिफेटिगेबल। इंट्रोवर्ट क्या होता है देख लीजिए। इंट्रोवर्ट मीन्स होता है अंतर्मुखी। One who does not express himself freely, मतलब एक ऐसा इंसान जो इंट्रोवर्ट हो, मतलब अपनी जो बातें हैं वो किसी से शेयर ना करता हो, अपनी बातें किसी को मतलब कि फ्रीली, मतलब बहुत फ्री हो करके किसी दूसरे को ना एक्सप्रेस कर पाता हो, ऐसा इंसान क्या कहलाता है? इंट्रोवर्ट। मतलब ऐसा इंसान कहलाता है इंट्रोवर्ट, मतलब कि अंतर्मुखी कहलाता है। ओके फ्रेंड, बात क्लियर हो रही है ना? बिल्कुल। देख लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है इंसॉल्वेंट। इंसॉल्वेंट क्या होता है देख लीजिए। A person who is unable to pay his डेप्ट, a person who is unable to pay his डेप्ट, मतलब एक ऐसा इंसान जो किसी यहाँ किसी के से लिया गया पैसा या मनी या लोन जो उसको पे ना कर पाए, वो क्या कहलाता है? इंसॉल्वेंट। इंसॉल्वेंट मीन्स होता है दिवाली, उसी का सिनोनिम है बैंकरप्ट। ये भी मैंने कल आपको बताया था बैंकरप्ट, वही बात फिर से आगे इंसॉल्वेंट भी पूछ सकता है, बैंक बैंकरप्ट से भी पूछ सकता है, ठीक है। दोनों ही वर्ड आपको लिए जा सकते हैं और यही दे दिएगा a person who is unable to pay his debts. Okay, okay next देख लेते हैं इटिनेरेंट। अब देखते हैं इटिनेरेंट क्या होता है। Itinerant one who journey from place to place. क्या होता है? One who journey from place to place, एक ऐसा इंसान जो हमेशा जर्नी करता रहता है, कभी इस स्थान से उस स्थान तक, उस स्थान से उस स्थान तक, ठीक है, हमेशा वो जर्नी करने वाला होता है, हमेशा यात्रा करने वाला होता है, हमेशा चलने वाला होता है, उसे हम बोलते हैं इटिनेरेंट। क्या बोलते हैं फ्रेंड? इटिनेरेंट, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं 54 invincible. Invincible one too strong to be defeated. Defeated means क्या होता है? हार मानना, है ना। इनविंसिबल मतलब एक ऐसा इंसान एक ऐसा इंसान जो क्या करे, मतलब कि हार ना माने। एक ऐसा इंसान जो हार ना माने, मतलब कि अजेय, उसे हम क्या बोल सकते हैं? इनविंसिबल मीन्स क्या बोल सकते हैं उसको? अजेय, मतलब कि जो जीता ना जा सके, जो हार ना माने। ओके, इनवेलनरेबल ये क्या होता है? Invulnerable one who that can not be harm wounded, मतलब एक ऐसा इंसान जो कभी किसी को क्या मतलब कि नुकसान ना पहुंचाए, किसी को घाव ना दे। ठीक है फ्रेंड, वो क्या कहलाता है? इनवल्नरेबल। इसी का एंटोनिम्स हो जाएगा वेलनरेबल। वेलनरेबल इसी के एंटोनिम्स में क्या कर सकते हैं कि मतलब एक ऐसा इंसान जो किसी को भी हार्म पहुंचा सकता है, किसी को भी घाव दे सकता है, उसे हम बोलते हैं वेलनरेबल। ओके फ्रेंड, नेक्स्ट देख लेते हैं लिबर्टाइन। अब लिबर्टाइन क्या होता है? A person who leads leads an immoral life. Moral means क्या होता है? नैतिकता। इमोरल मीन्स क्या होता है? अनैतिकता। एक ऐसा इंसान जो अपनी लाइफ को, अपने जीवन को कैसे जिए, मतलब कैसे लीड करे, इमोरल, अनैतिक भाव से लीड करे, उसे हम बोलेंगे मतलब कि लिबर लिबर्टाइन। लिबर्टाइन मतलब होता है फ्रीली, मतलब स्वतंत्र रूप से अपने लाइफ को जिए, उसे हम बोले, वो भी अनैतिक भाव से लीड करके, तो वो होता है लिबर्टाइन। मार्टियर क्या होता है देख लीजिए, one who dies for a noble cause. क्या होता है friend? One who dies a noble cause, यही होता है मार्टियर। ओके फ्रेंड, मतलब कि जो मतलब जैसे कि एक ऐसा इंसान जो नोबल केस, मतलब कि कोई नोबल केस पर मर जाए, ठीक है, डेथ हो जाए, उसे हम बोलते हैं मार्टियर, मतलब कि वो शहीद हो जाना। ओके फ्रेंड, बात क्लियर हो रही है ना? अब देख लेते हैं नेक्स्ट मर्सिनरी। मर्सिनरी क्या होता है? One who does something for a sake of money. One who does something for a sake of money, कि ऐसी जगह जहाँ पे क्या रखी जाए, मनी, मतलब कि रुपए पैसों को रखने की कोई जगह होती है, उसे हम क्या बोलते हैं? मर्सिनरी, जिसे हम बोल सकते हैं तिजोरी। ओके फ्रेंड, मिस एंथ्रोप क्या होता है देख लेते हैं। मिस एंथ्रोप, मिस मीन्स होता है बैड, एंथ्रोप मीन्स होता है mankind, one who hates mankind, मतलब एक ऐसा इंसान जो मानवता से क्या करता हो, हेट करता हो, नफरत करता हो, उसे हम बोलते हैं मिस एंथ्रोप।
क्या बोलते हैं फ्रेंड उसे? उसे हम लोग बोलेंगे मिसएंथ्रोप, मतलब कि एक ऐसा इंसान, मिस मीन्स होता है हेट करना, एंथ्रो मीन्स क्या होता है? एंथ्रो मीन्स होता है मैनकाइंड, मतलब एक वन हु हेट्स मैनकाइंड, एक ऐसा इंसान जो मानवता से क्या करता हो, नफरत करता हो, उसे हम बोलते हैं मिसएंथ्रोप। इस, इसका एंटोनिम्स क्या हो, हो जाता है? फिलेंथ्रोपिस्ट, मतलब फिल मीन्स होता है लव, क्या होता है? फिल मीन्स होता है लव, तो एंथ्रोप मीन्स क्या हो गया? मैनकाइंड, मतलब कि जो मानवता से प्रेम करता हो उसे हम बोलेंगे फिलेंथ्रोपिस्ट, और जो मानवता से हेट करता हो उसे हम बोलेंगे मिसएंथ्रोप। ओके फ्रेंड, नेक्स्ट देख लेते हैं सिक्सटी, आज का लास्ट क्वेश्चन, माइसोगॉमिस्ट। अब है ना, माइसोगॉमिस्ट, गामी मीन्स होता है क्या होता है? गामी मीन्स होता है शादी करना, क्या होता है? शादी करना। और मिस, मिस मीन्स होता है हेट, मतलब जो शादी से क्या करता हो, हेट करता हो। One who hates in institution of marriage, मतलब जो शादी से हमेशा क्या करता हो, नफरत रखता हो, उसे हम लोग बोलते हैं माइसोगामिस्ट। क्या बोलते हैं फ्रेंड? उसे हम लोग बोलते हैं माइसोगामिस्ट। और यहीं पे एक वर्ड होता है माइसोगाइनिस्ट। क्या होता है? माइसोगाइनिस्ट। इसमें लोग भी बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं माइसोलॉजिस्ट एंड माइसो नहीं, माइसोगामिस्ट एंड माइसोगाइनिस्ट पे। माइसो गा, क्योंकि गामी मीन्स होता है शादी करना, है ना, मैरिज के लिए यूज किया जाता है, और गाइनिस्ट मीन्स होता है वुमेन, ठीक है, ये वुमेन के लिए, मतलब जो माइसोगाइनिस्ट मीन्स हो जाएगा जो one who hates for women, मतलब एक ऐसा इंसान जो वुमेन से क्या करता हो, नफरत करता हो, उसे हम बोलेंगे माइसोगाइनिस्ट। और माइसोगामिस्ट क्या होगा, जो शादी से नफरत करता है। ठीक है फ्रेंड, अब तो कोई कंफ्यूजन नहीं होगा आपके माइंड में। Okay friend, misogamist and misogynist आपको क्लियर हो गया होगा। तो ठीक फ्रेंड, कैसी लगी क्लास आपको? आप अपना फीडबैक ज़रूर दें, उसमें ये बताएँ कि आपको ये क्लास कैसी लगी, आपके लिए कितनी बेनिफिशियल है ये क्लास। ओके फ्रेंड, तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि हमारी जितनी भी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आप तक तुरंत पहुंच सके। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। Thank you so much.